हेलो, इस वीडियो में आज हम computer gk की अगली वीडियो के बारे में जानेंगे। तो यहाँ पे हमारे पास सबसे पहला क्वेश्चन है, जब पीसी पर किसी डॉक्यूमेंट पर कार्य करते हैं तब डॉक्यूमेंट अस्थायी रूप से स्टोर होता है। तो यहाँ पे चार ऑप्शन दिए गए हैं। Option A CPU, option B RAM, option C ROM या ऑप्शन डी सीडी रोम। तो इसका सही आंसर है ऑप्शन बी रैम। इसके बाद अगला क्वेश्चन है, कंप्यूटर की मुख्य मेमोरी क्या होती है? तो यहाँ पे चार ऑप्शन है। ऑप्शन ए बाहरी, ऑप्शन बी भीतरी, ऑप्शन सी सहायक या ऑप्शन डी ये सभी। तो इसका जो सही आंसर है वो है ऑप्शन बी भीतरी। इसके बाद अगला क्वेश्चन है, रैम किस तरह की मेमोरी है? तो यहाँ पे चार ऑप्शन है। ऑप्शन ए बाहरी, ऑप्शन बी सहायक, ऑप्शन सी भीतरी या ऑप्शन डी मुख्य। तो इसका जो सही आंसर है वो है ऑप्शन डी मुख्य। इसके बाद अगला क्वेश्चन है, इंटरनल स्टोरेज किस प्रकार का स्टोरेज है? तो यहाँ पे चार ऑप्शन है। Option A virtual, option B primary, option C secondary या ऑप्शन डी इसमें से कोई नहीं। तो इसका जो सही आंसर है वो है ऑप्शन बी प्राइमरी। इसके बाद अगला क्वेश्चन है, किस मेमोरी में रखा डाटा बिजली जाते ही समाप्त हो जाता है? तो यहाँ पे चार ऑप्शन है। Option A RAM, option B floppy, option C CD, option D disk. तो इसका सही आंसर है ऑप्शन ए रैम। इसके बाद अगला क्वेश्चन है, सीडी को कॉम्पैक्ट डिस्क के अलावा अन्य किस नाम से भी जाना जाता है? तो यहाँ पे चार ऑप्शन है। Option A project disc, option B object disc, option C optical disc या ऑप्शन डी ये सभी। तो इसका जो सही आंसर है वो है ऑप्शन सी ऑप्टिकल डिस्क। इसके बाद अगला क्वेश्चन है, सीडी से आप क्या कर सकते हैं? तो यहाँ पे चार ऑप्शन है। ऑप्शन ए पढ़ सकते हैं, ऑप्शन बी लिख सकते हैं या ऑप्शन सी पढ़ और लिख सकते हैं या ऑप्शन डी या तो पढ़ या लिख सकते हैं। तो इसका जो सही आंसर है वो है ऑप्शन सी पढ़ और लिख सकते हैं। इसके बाद अगला क्वेश्चन है, डीवीडी का उदाहरण है। यहाँ पे चार ऑप्शन है। Option A output device, option B hard disk, option C optical disc, option D object disk. तो इसका जो सही आंसर है वो है ऑप्शन सी ऑप्टिकल डिस्क।
इसके बाद अगला क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से स्टोरेज डिवाइस का उदाहरण नहीं है। तो यहाँ पे चार ऑप्शन है, option A floppy, option B hard disk, option C CD, option D RAM. तो इसका जो सही आंसर है वो है ऑप्शन डी रैम। इसके बाद अगला क्वेश्चन है, डीवीडी क्या है? तो यहाँ पे चार ऑप्शन है। पहला ऑप्शन ए ऑप्शन है digital versatile disc, option B digital video disc, option C dynamic video disc, option D dynamic versatile disc. तो इसका जो सही आंसर है वो है option B digital video disc. इसके बाद अगला क्वेश्चन है, सीपीयू के लिए सामान्य गणित परफॉर्म करता है। तो यहाँ पे चार ऑप्शन है, option A DIMM, या ऑप्शन बी बस, या ऑप्शन सी ALU, या ऑप्शन डी रजिस्टर। तो इसका जो सही आंसर है वो है ऑप्शन सी ALU। इसके बाद अगला क्वेश्चन है, कंप्यूटर का मुख्य पटल कहलाता है। यहाँ पे चार ऑप्शन है, option A motherboard, option B fatherboard, option C keyboard या ऑप्शन डी ये सभी। तो इसका जो सही आंसर है वो है ऑप्शन ए मदरबोर्ड। इसके बाद अगला क्वेश्चन है, पीसी का पूरा नाम क्या है? तो यहाँ पे चार ऑप्शन है, option A public computer, option B personal computer, option C private computer, option D B और सी दोनों। तो इसका जो सही आंसर है वो है ऑप्शन बी पर्सनल कंप्यूटर। इसके बाद अगला क्वेश्चन है, कंप्यूटर में IBM का पूरा नाम क्या है? तो यहाँ पे चार ऑप्शन है, option A international business machine, option B international brain machine, option C Indian brain machine, option D Indian business machine. तो इसका जो सही आंसर है वो है option A international business machine, IBM का पूरा नाम है। इसके बाद अगला क्वेश्चन है, डिस्क को पढ़ने के लिए प्रयोग में आने वाला हार्डवेयर है। तो यहाँ पे चार ऑप्शन है, option A CPU, option B floppy disk, option C disk drive या ऑप्शन डी हार्डवेयर। तो इसका जो सही आंसर है वो है ऑप्शन सी डिस्क ड्राइव। इसके बाद अगला क्वेश्चन है, कंप्यूटर की घड़ी की स्पीड की गणना किस में की जाती है? तो यहाँ पे चार ऑप्शन है, option A bit, option B megabyte, option C gigabyte या ऑप्शन डी इसमें से कोई नहीं। तो इसका जो सही आंसर है वो है ऑप्शन ए बिट।
इसके बाद अगला क्वेश्चन है, मदरबोर्ड में क्या रहता है जो मदरबोर्ड पर सीपीयू को दूसरे पुर्जों से जोड़ता है? तो यहाँ पे चार ऑप्शन है, option A primary memory, option B system bus या ऑप्शन सी एएलयू या ऑप्शन डी इनपुट यूनिट। तो इसका जो सही आंसर है वो है ऑप्शन बी सिस्टम बस। इसके बाद अगला क्वेश्चन है, किसने बेसिक कंप्यूटर भाषा का विकास किया था? तो यहाँ पे चार ऑप्शन है, ऑप्शन ए निकोलस बर्स ने, ऑप्शन बी जिम क्लार्क ने, ऑप्शन सी निकोलस बर्स ने या ऑप्शन डी जॉन जी कैमी ने। तो इसका जो सही आंसर है वो है option D John G Kemeny. इसके बाद अगला क्वेश्चन है, बेसिक कंप्यूटर भाषा का विकास कब हुआ था? तो यहाँ पे चार ऑप्शन है, option A 1955, option B 1968, option C 1964 या ऑप्शन डी 1975। तो इसका जो सही आंसर है वो है ऑप्शन सी 1964। इसके बाद अगला क्वेश्चन है, किसी प्रोग्राम का चित्र के रूप में प्रदर्शन क्या कहलाता है? तो यहाँ पे चार ऑप्शन है, option A mix chart, option B chart, option C flow chart या ऑप्शन डी हल चार्ट। तो इसका जो सही आंसर है वो है ऑप्शन सी फ्लो चार्ट। इसके बाद अगला क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन सी वैज्ञानिक कंप्यूटर भाषा है? तो यहाँ पे चार ऑप्शन है, option A COBOL, option B BASIC, option C Pascal या ऑप्शन डी फोर्ट्रान। तो इसका जो सही आंसर है वो है ऑप्शन डी फोर्ट्रान। इसके बाद अगला क्वेश्चन है, कंप्यूटर भाषा कबोल किसके लिए उपयोगी है? तो यहाँ पे चार ऑप्शन है, ऑप्शन ए ग्राफिक कार्य, ऑप्शन बी व्यावसायिक कार्य, ऑप्शन सी वैज्ञानिक कार्य या ऑप्शन डी इसमें से कोई नहीं। तो इसका जो सही आंसर है वो है ऑप्शन बी व्यावसायिक कार्य। इसके बाद अगला क्वेश्चन है, किस कंप्यूटर भाषा का प्रयोग वाणिज्यिक कार्यों के लिए किया है? तो यहाँ पे चार ऑप्शन है, option A BASIC, option B COBOL, option C Pascal या ऑप्शन डी फोर्ट्रान। तो इसका जो सही आंसर है वो है ऑप्शन बी कबोल। इसके बाद अगला क्वेश्चन है, अंग्रेजी भाषा के समान उच्च स्तरीय कंप्यूटर भाषा है। तो यहाँ पे चार ऑप्शन है, option A C plus plus, option B COBOL, option C Pascal या ऑप्शन डी फोर्ट्रान। तो इसका जो सही आंसर है वो है ऑप्शन बी कबोल।
इसके बाद अगला क्वेश्चन है, कंप्यूटर भाषा जावा के आविष्कारक कौन है? तो यहाँ पे चार ऑप्शन दिए गए हैं। Option A Microsoft, option B Infosystem, option C Sun Microsoft, option D IBM. तो इसका जो सही आंसर है वो है ऑप्शन सी सन माइक्रोसॉफ्ट। इसके बाद अगला क्वेश्चन है, सारे कंप्यूटर में लागू होती है। तो यहाँ पे चार ऑप्शन है। ऑप्शन ए कबोल भाषा, ऑप्शन बी फोर्ट्रेन भाषा, ऑप्शन सी मशीन भाषा या ऑप्शन डी बेसिक भाषा। तो इसका जो सही आंसर है वो है ऑप्शन सी मशीन भाषा। इसके बाद अगला क्वेश्चन है, इंटरनेट पर प्रयुक्त कंप्यूटर लैंग्वेज है। तो यहाँ पे चार ऑप्शन दिए गए हैं। Option A Java, option B Pascal, option C COBOL, option D BASIC. तो इसका जो सही आंसर है वो है ऑप्शन ए जावा। इसके बाद अगला क्वेश्चन है, यूनिक्स नामक ऑपरेटिंग प्रणाली विशेष रूप से किस हेतु प्रयोग में लाई जाती है? तो यहाँ पे चार ऑप्शन है। Option A laptop computer, option B desktop computer, option C super computer या ऑप्शन डी वेब सर्वर। तो इसका जो सही आंसर है वो है ऑप्शन डी वेब सर्वर। इसके बाद अगला क्वेश्चन है, गलती एक एल्गोरिदम है जिसमें गलत परिणाम निकलते हैं, इसे क्या कहते हैं? तो यहाँ पे चार ऑप्शन है। Option A logical error, option B compiler error, option C machine error या ऑप्शन डी ये सभी। तो इसका जो सही आंसर है वो है ऑप्शन ए लॉजिकल एरर। इसके बाद अगला क्वेश्चन है, कंप्यूटर डाटा स्टोर और गणनाएं के लिए नंबर सिस्टम का प्रयोग करते हैं। तो यहाँ पे चार ऑप्शन है। ऑप्शन ए हेक्साडेसिमल, इसके बाद ऑप्शन बी ऑक्टल, इसके बाद ऑप्शन सी बाइनरी या इसके बाद ऑप्शन डी दशमलव। तो इसका जो सही आंसर है वो है ऑप्शन सी बाइनरी। इसके बाद अगला क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से स्टोरेज का सबसे बड़ा यूनिट कौन सा है? तो यहाँ पे चार ऑप्शन है। Option A K B, option B T B, option C M B या ऑप्शन डी जी बी। तो इसका जो सही आंसर है वो है ऑप्शन बी टी बी। इसके बाद अगला क्वेश्चन है, बिट किसका लघु रूप है? तो यहाँ पे चार ऑप्शन है। Option A megabyte, option B binary language, option C binary digit या ऑप्शन डी बाइनरी नंबर। तो इसका सही आंसर है ऑप्शन सी बाइनरी डिजिट। इसके बाद अगला क्वेश्चन है, एक बाइट से कितने विकल्प होते हैं? यहाँ पे चार ऑप्शन दिए गए हैं। Option A 64, option B 16, option C 8 या ऑप्शन डी 512। तो इसका जो सही आंसर है वो है ऑप्शन सी 8।
इसके बाद अगला क्वेश्चन है, कंप्यूटर मेमोरी की सबसे छोटी इकाई क्या कहलाती है? तो यहाँ पे चार ऑप्शन दिए गए हैं, option A bit, option B byte, option C megabyte या ऑप्शन डी ये सभी। तो इसका जो सही आंसर है वो है ऑप्शन ए बिट। इसके बाद अगला क्वेश्चन है, कितना बाइट मिलकर एक किलो बाइट बनाता है? तो यहाँ पे चार ऑप्शन दिए गए हैं, option A four zero nine six, option B one zero two four, option C six one two या ऑप्शन डी इसमें से कोई नहीं। तो इसका जो सही आंसर है वो है ऑप्शन बी वन ज़ीरो टू फोर। इसके बाद अगला क्वेश्चन है, बाइनरी नंबर प्रणाली में कितने अंक होते हैं? तो यहाँ पे चार ऑप्शन है, option A one, option B four, option C two या ऑप्शन डी एट। तो यहाँ पे इसका सही आंसर है ऑप्शन सी टू। इसके बाद अगला क्वेश्चन है, अक्षरों और चिन्हों को बाइटों में स्टोर करने की विधि को क्या कहते हैं? तो यहाँ पे चार ऑप्शन दिए गए हैं, option A alpha system, option B number system, option C byte system या ऑप्शन डी कोडिंग सिस्टम। तो इसका जो सही आंसर है वो है ऑप्शन डी कोडिंग सिस्टम। इसके बाद अगला क्वेश्चन है, लॉजिकल गेट क्या है? तो यहाँ पे चार ऑप्शन दिए गए हैं, ऑप्शन ए एक विशेष सीडी, ऑप्शन बी एक सॉफ्टवेयर, ऑप्शन सी एक प्रकार का सर्किट, ऑप्शन डी एक कंप्यूटर गेम। तो इसका जो सही आंसर है वो है ऑप्शन सी एक प्रकार का सर्किट। तो इस वीडियो में हमने computer gk के बारे में जाना। अगर आपको मेरी ये वीडियो अच्छी लगी तो प्लीज़ सब्सक्राइब माय चैनल। धन्यवाद।